नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में, जो जिस स्टॉक में अभी इस हिसाब से जो गिरावट हो रहा है, यहाँ पे नाइन परसेंटेज तक का करेक्शन हो चुका है। तो अभी ये स्टॉक में हमें क्या करके चलना चाहिए, इंटरडे के बेसिस पे जिस हिसाब से गिरावट हो रहा है, तो अभी ये स्टॉक में अगर किसी का पोजीशन है तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए, इस वीडियो में बात करेंगे। और फ्रेश बाइंग कहाँ पे बन सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस चैनल पे नया है, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक में आज के दिन में चार सौ रुपये का गिरावट देखने को मिला है, जो कि नाइन परसेंटेज तक का गिरावट देखने को मिला है, एक शार्प फॉल देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इस कंपनी में, वो डायरेक्ट न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन इनडायरेक्ट इसी के साथ में न्यूज़ है, जो कि आपने देखा होगा कल की डेट पे यहाँ पे शाओमी का, यहाँ पे देखिए शाओमी का ED size 5500 crore of Xiaomi in FEMA case. तो यहाँ पे ये हुआ क्या है, यहाँ पे अगर आप जाके देखेंगे न्यूज, यहाँ पे कुछ इलीगल एक्टिविटीज में पाया गया है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे 5500 करोड़ का यहाँ पे इलीगल एक्टिविटी था। तो इलीगल एक्टिविटी क्या था, तो यहाँ पे outward remittance made by the company, Xiaomi company का तहत ये हुआ था। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इस हिसाब से तो इनके साथ में तो इसका तो डिक्सन के साथ में डायरेक्ट लिंक नहीं है, लेकिन इनडायरेक्ट लिंक क्या है, तो क्योंकि ये जो शाओमी है, तो Xiaomi is the largest customer of Dixon technology. Xiaomi एक बड़ा कस्टमर है यहाँ पे डिक्सन टेक्नोलॉजी का। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ये स्टॉक में इसीलिए इंपैक्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि इससे पहले हमने कई बार भी देखा है यही केस के तहत वहां पे भी बहुत बार गिरावट भी हुआ है। तो इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे कंपनी के बारे में, डिक्सन टेक्नोलॉजी में अगर किसी का होल्डिंग है फ्रेंड्स, मैं उनको तो यही चीज़ बोलना चाहूँगा, यहाँ पे अगर आपका होल्डिंग है तो आप होल्ड कीजिए, अभी इमीडिएटली पैनिक में सेल करने की जरूरत नहीं है। अगर हम देखेंगे तो आज के दिन में जिस हिसाब से बड़ा कैंडल बना है तो यहाँ पे आरएसआई बिल्कुल यहाँ पे सिक्स के तक आ चुका है, ठीक है। अगर हम वॉल्यूम की बात करेंगे, एक भारी वॉल्यूम के साथ में आज के दिन में सेलिंग देखने को मिला है। देखिए मार्केट पूरा, आज मार्केट का सेंटीमेंट भी तो आज मतलब भारी करेक्शन चल रहा है, काफी सारे स्टॉक में करेक्शन चल रहा है, ऐसा नहीं कि एक ही स्टॉक में हो रहा है। तो ग्लोबल सेंटीमेंट भी सही नहीं है, तो इसीलिए ये स्टॉक में अगर करेक्शन हो रहा है तो आप पैनिक में इमीडिएटली सेल मत कीजिए। लेकिन अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी आप ढूंढ रहे हैं फ्रेंड्स, आपको एक चीज बताना चाहूंगा, यहाँ पे आपको बाइंग का अपॉर्चुनिटी जरूर मिल रहा है। अगर आपको बाइंग करना है तो इस लेवल पे आप बाइंग कर सकते हैं, जो कि 3850 का लेवल है। तो यहाँ पे एक अच्छा सा बाइंग आपको देखने को मिल रहा है, तो ये लेवल पे आपको बिल्कुल बाय करना चाहिए। मेरे हिसाब से ये एक अच्छा सा लेवल हो सकता है, क्योंकि आपने अगर देखेंगे तो यहाँ पे काफी दिन तक एक कैंडल एक कंसोलिडेशन जोन में था। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक अच्छा सा सपोर्ट लिया था। इस हिसाब से मुझे लगता है यहाँ पे एक अच्छा सा सपोर्ट भी आ सकता है। अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे कितना परसेंटेज करेक्शन के बाद में आप बाय कर रहे हैं। देखिए स्टॉक का जब ऑल टाइम हाई था, मैं इसीलिए बोलता हूँ कोई भी स्टॉक हो तो आपको ऑल टाइम हाई को अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक थर्टी एट परसेंटेज तक का करेक्शन भी हो चुका है। अगर ऐसा करेक्शन पे आप बाय करते हैं इतना बड़ा रिस्क नहीं है, ठीक है। आज सच अगर हम बात करेंगे कंपनी का फंडामेंटल के बारे में, कंपनी का फंडामेंटल के बारे में भी आगे भी बात करेंगे। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे भी आ चुका है और उसके बाद में यहाँ पे 100 डे मूविंग एवरेज के नीचे भी है। उसके बाद में आरएसआई का लेवल वो अभी यहाँ पे 38 तक, सॉरी 35 तक आ चुका है। तो यहाँ पे इस हिसाब से, जिस हिसाब से यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे है और कितना परसेंट करेक्शन होने के बाद में आप बाय करेंगे, अगर आपको इसमें फ्रेश पोजीशन बनाना है तो यहाँ से और थ्री परसेंट करेक्शन होता है तो, तो आप इमीडिएटली पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि यहाँ पे आपने पोजीशन बना लिया तो इमीडिएटली यहाँ से रिवर्सल हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से अगर पैनिक होता है फिर यहाँ तक भी आ सकता है, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल भी बिल्कुल आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बड़ा सपोर्ट है, तो इस लेवल तक भी स्टॉक आ सकता है। लेकिन अगर आप पोजीशन बनाते हैं तो रिस्क इतना नहीं रहता है। अगर हम बात करेंगे रिस्क की बात है तो यहाँ से कितना परसेंटेज का रिस्क होता है वो भी देख लीजिए फ्रेंड्स। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे एट नाइन परसेंटेज तक का रिस्क होता है, लेकिन रिवार्ड तो आपको बहुत अच्छा होता है ना। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज का रिवार्ड है, ठीक है, बहुत अच्छा रिवार्ड भी मिलेगा। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, ऐसा नहीं कि कंपनी का कुछ फंडामेंटली कुछ वीक हुआ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये न्यूज की बेस पे ही ये स्टॉक में पिटाई हो रहा है। तो ग्लोबल सेंटीमेंट भी यहाँ पे जिस हिसाब से है तो यहाँ पे स्टॉक का पिटाई हो रहा है। अगर हम बात करेंगे स्टॉक का, अभी देखिए 138 का पी पे स्टॉक अभी भी ट्रेडिंग हो रहा है। अगर हम बात करेंगे आरओसी के, आरओसी के बारे में तो यहाँ पे 32% का कंपनी का आरओसी है। कंपनी एक लो डेट कंपनी है, कंपनी के ऊपर इतना ज़्यादा डेट नहीं है। तो यहाँ पे 0.5 से नीचे भी है, मतलब डेट, डेट भी हमारा पैरामीटर से सेट होता है। उसके बाद में स्टॉक भी एक अच्छा सा करेक्शन में मिल रहा है। स्टॉक का ऑल टाइम हाई देखिए 6200 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी मिल रहा है यहाँ पे 3900 के पास में स्टॉक भी मिल रहा है, ठीक है। और कंपनी भी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। तो यहाँ पे अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, प्रमोटर होल्डिंग भी ठीक है। तो लेकिन आपको अगर सही लगता है कंपनी एक प्रॉफिटेबल कंपनी है और यहाँ पे सेल्स भी हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है। लेकिन अगर, अगर हम रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, कंपनी का रिजल्ट अभी तक नहीं आया, डेट पब्लिश नहीं हुआ है कंपनी का रिजल्ट का। अगर आज के दिन का अगर हम ट्रेडिंग की बात करेंगे, अभी तक का कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे 9 लाख क्वांटिटी अभी तक ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे 4 लाख क्वांटिटी अभी तक डिलीवरी उठाया गया, जो कि 44% का डिलीवरी है। एक बढ़िया सा डिलीवरी भी उठाया जा रहा है, क्योंकि लोगों को लगता है कि एक सही प्राइस है, तभी तो लोग यहाँ पे डिलीवरी उठा रहे हैं ना। सही है फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से आपको यहाँ पे खरीदारी का मौका ढूंढना चाहिए, क्योंकि कभी जब मार्केट जब पैनिक में होता है ना तो उसी टाइम पे हमें खरीदना चाहिए। बल्कि जब मार्केट में जब वहाँ पे हर जगह में अगर वहाँ पे जहाँ पे पैनिक ज़्यादा है तो वहीं पे हमें स्टॉक को बाय करना चाहिए, और जब जहाँ पे ग्रीडी ज़्यादा होता है उस टाइम पे हमको स्टॉक को सेल कर देना चाहिए, ठीक है, तभी तो हम मार्केट में पैसे कमा पाएंगे। और बिल्कुल हमें अगर स्टॉक को हमेशा ऐसे न्यूज बेस पे स्टॉक को सेल कर देंगे, फिर बाद में जब मार जब वो स्टॉक फिर भागने लगेगा उस टाइम पे फिर बाय करेंगे, ऐसा करने से नहीं होता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर कोई भी स्टॉक को हम बाय करके चल रहे हैं, हम उस स्टॉक में टाइम देंगे तो अच्छा सा पैसे बनेगा।
तो ऐसा हो सकता है दो तीन महीना ऐसा ये न्यूज बेस पे अभी थोड़ा सा कंसोलिडेशन में रह सकता है, क्योंकि काफी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। तो लेकिन ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए कि स्टॉक को सेल करना है। अगर आप देखेंगे अक्टूबर के महीने से निफ्टी तो करेक्शन में है ना, तो तभी ये स्टॉक में भी करेक्शन है। ठीक है फ्रेंड्स, मेरा ये मानना है ये स्टॉक में आपको खरीदारी का मौका ढूंढना चाहिए ओवरऑल। तो अगर आपको ये स्टॉक सही लगता है तो इस लेवल पे बाय कर लीजिए। थ्री थाउजेंड यहाँ पे है, नाइन हंड्रेड का लेवल पे बाय कीजिए। अगर यहाँ से स्टॉक में और थोड़ा सा गिरावट होता है यहाँ पे थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लेवल पे और थोड़ा सा अक्यूमुलेट करके चल सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।